आप हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। यदि आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो कमेंट में जरूर बताइएगा, और हाँ, यदि आपको समझ में आता है तो आप वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हर एक क्वेश्चन को आपको विधिवत समझाने की प्रयास करूंगा और आप सभी लोग वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, और ये जो मैं क्वेश्चन यहाँ पर कवर किया हूँ POWER SYSTEM से कवर किया हूँ, जो कि आईटीआई यदि आप कर रहे होंगे तो सेकेंड ईयर का आपका चैप्टर है। चलिए क्वेश्चन पहले स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है कि एल्युमिनियम आमतौर पर ट्रांसमिशन लाइन में कंडक्टर के रूप में आ, जो तांबे का होता है उसकी तुलना में किया जाता है। मतलब कि जो एल्युमिनियम होता है आमतौर पर ट्रांसमिशन लाइन में कंडक्टर के रूप में तांबे की तुलना में प्रयोग किया जाता है एल्युमिनियम का। ये रीजन क्या है, क्यों इसका प्रयोग किया जाता है, सभी को मालूम है। एल्युमिनियम का जो प्रयोग होता है संचरण लाइन में चालक तार को बनाने में किया जाता है, लेकिन क्यों होता है, क्यों ना एल्युमिनियम की जगह हम तांबा का प्रयोग करते हैं या कॉपर का प्रयोग करते हैं या अदर अदर पदार्थ का प्रयोग करते हैं। इसका रीजन ये है जो एल्युमिनियम का प्रयोग करने का कि ये जो होता है सस्ता होता है और भार में हल्का होता है, और एल्युमिनियम जो होता है भारत में आसानी से मिल जाता है, और भार में हल्का होने के कारण ही संचरण लाइन में जो सेक होता है, जिसको हम झोल बोलते हैं, इसमें थोड़ी भी झोल पैदा नहीं होती है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है option number D correct answer हो जाता है। डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि AC transmission AC transmission system पर डीसी ट्रांसमिशन सिस्टम के फायदे क्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, देखिए ध्यान से। यदि हम यदि बात करते हैं एसी और डीसी ट्रांसमिशन की, तो हमेशा यहाँ पर आपको मैं बताता हूँ कि डीसी संचरण प्रणाली में एसी संचरण जो प्रणाली होता है उसकी तुलना में इसके बहुत सारे लाभ होते हैं। जैसे कि जो त्वचिक प्रभाव होता है, जिसको हम स्किन इफेक्ट बोलते हैं, ये आपका क्या होता है, डीसी प्रणाली में नहीं होता है। लेकिन जो कोरोना जो हानियाँ होती है, जो कोरोना लॉसेस होता है, ये इसमें क्या होता है, कम होता है और डीसी प्रणाली में अधिक होता है। तो डीसी प्रणाली क्या होता है, एक मितव्ययी हम कह सकते हैं कि ये आपकी प्रणाली है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाता है। इसमें आपको जो यहाँ पर फायदे नजर आ रहे हैं, ए भी सही है, बी भी सही है और सी भी सही है, इसलिए क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर। डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया कि दृष्टि धारा जनित्र भार केंद्र के समीप स्थापित किया जाता है जिससे कम हो सके, मतलब कि क्या कम यहाँ पर करने के लिए किया जाता है, लौ हानियाँ या लाइन हानियाँ या प्रज्वल हानियाँ या कोरोना हानियाँ, इसमें कौन सी हानियाँ को कम करने के लिए ऐसा किया जाता है। देखिए दोस्तों, दृष्टि धारा जनित के भार के बारे में बात करें तो भार के जो समीप स्थापित करने पर उसमें क्या होता है, उसमें लाइन जो हानियाँ होती है, जो लाइन लॉसेस होती है वो कम होती है, और भार केंद्र के समीप जो होने वाली जो आपकी होती है वो आपकी कम होती है, और कम खंभे भी इसमें लगते हैं, और कम खंभे और कम तार और इंसुलेटर की इसमें आवश्यकता भी कम पड़ती है। इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा जो सही हो जाता है यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। लाइन हानियाँ अर्थात दृष्टि धारा जनित भार केंद्र के समीप स्थापित किया जाता है जिसमें कम होती है वो आपकी लाइन जो हानियाँ होती है वो कम होती है। तो ये हमारा क्वेश्चन के अनुसार बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसको परमाणु रिएक्टरों में एक मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है, भारी जल को या अदर अदर यहाँ पर ऑप्शन आपको देखा गया है। ठीक है, देखिए नाभिकीय रिएक्टर में मंदक के रूप में जो प्रयोग किया जाता है वो आपका डी टू ओ, जिसको हम भारी जल बोलते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है। और मंदक का यदि कार्य की बात करें तो मंदक का जो मुख्य कार्य होता है वो तीव्र गति वाले जो न्यूट्रॉन होते हैं उनकी गति को कम करने का ये इसका कार्य होता है। अब इसमें जो हमारा सही मैच करा है वो हमारा ऑप्शन नंबर ए मैच करा है, ये डी टू ओ अर्थात भारी जल। तो ये हम क्वेश्चन के अनुसार ए ऑप्शन करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि एकल कला एसी सर्किट को ऊर्जा के द्वारा दी जाती है, मतलब कि क्या दी जाती है। देखिए दोस्तों हमेशा इसका जो सूत्र होता है वी आई कॉस आपका थीटा हो जाता है, ठीक है, वी आई कॉस फाई हो जाता है, ठीक है। ये जो आपका वी आई कॉस फाई दिया गया है ये आपका यहाँ पर सही हो जाता है। और ये आपका जो क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पर दिया गया बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो इसलिए हो जाता है क्योंकि जो सिंगल फेज एसी सप्लाई होती है उसके लिए जो पावर का सूत्र होता है, पी का जो सूत्र है वो आपका क्या होता है, वी आई कॉस फाई हो जाता है। लेकिन यदि थ्री फेज की बात करें तो थ्री फेज सप्लाई के लिए पी बराबर अंडर रूट वी एल और I L cos phi हो जाता है। तो यहाँ पर हमसे सिंगल फेज की पूछ रहा है तो सिंगल फेज के लिए यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे कॉस फाई, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि, और ये मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, ध्यान से देखिए। इसमें पूछ रहा है क्वेश्चन कि धुएं के कारण वायु प्रदूषण को कम करने के लिए थर्मल पावर प्लांट में प्रयोग किया जाता है, क्या माने कौन सी चीज़ का प्रयोग किया जाता है इसमें। दोस्तों थर्मल शक्ति संयंत्र अर्थात थर्मल जो पावर प्लांट होता है उसमें धुएं के कारण जो होने वाली जो वायु प्रदूषण होती है, जिसको हम एयर पोल्यूशन के भी नाम से जानते हैं, उसको कम करने के लिए स्थिर विद्युत अवक्षेपक, ठीक है, ध्यान रखिएगा, स्थिर विद्युत अवक्षेपक का प्रयोग किया जाता है। और इसमें जो हमारा दिया गया ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी दिया गया है, ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि थर्मो और डायनामिक्स का कौन सा नियम एंट्रोपी को परिभाषित करता है। यहाँ पर अदर अदर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसमें आपको कौन सा यहाँ पर इसका नियम है जो कि इसको परिभाषित करता है। देखिए एंट्रोपी का जो सूत्र होता है आपका डी एस बराबर आपका हो जाता है लेंडा, और लेंडा आपका D Q D Q upon T आ जाता है। मतलब कि उष्मागतिकी का जो द्वितीय जो आपका नियम होता है उसमें क्या होता है, एंट्रोपी को परिभाषित करता है। और इस नियम का क्या होता है, इस नियम के अनुसार किसी भी सिस्टम का एंट्रोपी जो होता है हमेशा शून्य या शून्य से बहुत ही कम होता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाता है। ये जो नियम है आपका द्वितीय नियम है, तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। सी ऑप्शन अब करेक्ट मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में किस चक्र का उपयोग थर्मल पावर प्लांट में किया जाता है। इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। देखिए दोस्तों किसी भी भाप शक्ति संयंत्र में की बात करें तो उसमें क्या होता है, निष्पादन जो होता है उसकी तुलना करने के लिए रैंकिन चक्र का ही आदर्श चक्र बोला जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। ए ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
जिसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि विसंवाहक प्रतिरोध के प्रवाह के विरोध के रूप में परिभाषित किया जाता है। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिए गए, वोल्टेज, क्षरण धारा, धारा और यहाँ पर विद्युत बल। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप हमेशा ध्यान रखिएगा, किसी भी बात करते हैं किसी भी केबल के विसंवाहक की, तो विसंवाहक जो पदार्थ होता है वो आपका होता है जो कि रेजिस्टेंस जो केबल के द्वारा जो क्षरण धारा होता है, जो लीकेज करंट होता है, उसके बहने का विरोध करता है। तो ये आपका जो हो जाता है, इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं क्षरण प्रतिरोध अर्थात लीकेज रेजिस्टेंस बोलते हैं। और जो यहाँ पर दिया गया हमारा ऑप्शन में बी ऑप्शन दिया गया क्षरण धारा, जो कि बी ऑप्शन दिया गया। तो ये हमारा क्वेश्चन के अनुसार बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि ओवरलोड ट्रॉम लाइन में कौन से पदार्थ का प्रयोग किया जाता है, एल्युमिनियम का या पीतल का या ताम्र मिश्र धातु का या निकेल का। दोस्तों ओवरलोड ट्रॉम लाइन में ताम्र जो होता है वो मिश्र धातु से बने होते हैं, सभी को मालूम होगा। और लेकिन जो ये आपका ट्रॉम लाइन होता है उसमें ताम्र जो होता है वो मिश्र धातु से बने चालक पदार्थ होते हैं, जिनका प्रयोग क्या होता है, उच्च चालकता और जो उच्च यांत्रिक क्षमता होते हैं उनके एक होने के कारण ही इसका ओवरलोड वायर में उपयोग किया जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, क्योंकि ओवरलोड तो यहाँ पर जो पूछा गया ओवरहेड ट्रम, इसमें आपका प्रयोग किया जाता है ये आपका ताम्र मिश्र धातु का। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाता है, सी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया कि भारत के सबसे बड़े तापीय ऊर्जा संयंत्र की क्षमता क्या है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। देखिए दोस्तों, भारत के सबसे बड़े की बात करते हैं तो भारत के बड़े जो तापीय ऊर्जा संयंत्र है उसकी जो क्षमता होती है वो आपको सैंतालीस सौ साठ मेगावाट ही है, जो कि कहाँ पर इस समय इस समय वो मध्य प्रदेश में है। जितने भी छात्र मध्य प्रदेश के होंगे सभी लोग कमेंट में बताइएगा, मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में स्थित है, इसको ध्यान रखिएगा। ये आपका विंध्याचल थर्मल पावर प्लांट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। और जो लोग मध्य प्रदेश के रहने वाले होंगे जल्दी सभी लोग कमेंट में बताइएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, सैंतालीस सौ साठ मेगावाट। क्लियर हो गया। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि आमतौर पर डीजल पावर स्टेशन का इस्तेमाल किया जाता है जहां कॉपर की मांग खाली स्थान है, बहुत उच्च या उच्च या इनमें से कोई नहीं या कम। दोस्तों ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए जो डीजल पावर स्टेशन होता है उसका जो प्रयोग होता है ज़्यादातर वहां पर किया जाता है जहां पावर की मांग कम होती है। देखिए जहां पर उच्च पावर की मांग होती है वहां पर हम थर्मल पावर प्लांट का प्रयोग करते हैं, लेकिन कम जो यहाँ पर जहां पर मांग होती है उसके यहाँ पर हम डीजल पावर स्टेशन का प्रयोग करते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाता है, कम। डी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि किस प्रकार का बिजली स्टेशन किसी भी स्थिर स्थित हो सकता है? डीजल पावर स्टेशन या परमाणु ऊर्जा स्टेशन या यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। लेकिन डीजल जो पावर स्टेशन होता है ये किसी भी स्थान पर स्थित हो सकता है। तो ये इसके लिए हम मारेंगे क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन का प्लांट टरबाइन उपयोग किया जाता है, मतलब कि किस शीर्ष पर उपयोग किया जाता है, मीडियम पर, निम्न पर, उच्च पर या सभी पर। तो दोस्तों हमेशा आप ध्यान रखिएगा, हाइड्रो जो इलेक्ट्रिक की बात करें तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन में जो कैप्लान टरबाइन होता है उसको हमेशा निम्न शीर्ष पर मतलब कि 30 मीटर के लिए ही उपयोग किया जाता है। और इसके मध्यम की बात करते हैं तो मध्यम में आपका 30 मीटर से 100 मीटर तक होता है। और यदि इससे हम हाई की बात करें तो जो आपका इसके हाई उच्च शीर्ष के लिए जो प्रयोग किया जाता है पेल्टन मिल का प्रयोग किया जाता है, जो कि 100 से आपका अधिक होता है, इस टरबाइन का प्रयोग किया जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है option number B correct answer हो जाता है। बी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। ये देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा इसलिए जूम करना पड़ा। क्वेश्चन कह रहा है कि विद्युत ऊर्जा का उत्पादन करने के लिए किस प्रकार की बिजली स्टेशन पानी की संभावित ऊर्जा का उपयोग करते हैं। डीजल पावर स्टेशन या आपको अदर अदर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों विद्युत ऊर्जा का जो उत्पादन है उसको करने के लिए हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर की बिजली स्टेशन जो कि पानी की संभावित ऊर्जा का ही उपयोग करते हैं। और ये जो आपका होता है ये प्रदूषण रहित होता है। ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है option number C correct answer हो जाता है। सभी लोग मिला लीजिएगा, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि किस प्रकार की उत्पादन प्रणाली कोयले की ऊष्मीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, सभी को मालूम है कि भाप जो होता है, भाप विद्युत केंद्र की उत्पादन प्रणाली आपकी कोयले की ऊष्मीय ऊर्जा को ही विद्युत ऊर्जा में क्या करती है, परिवर्तित करती है। और इसमें जो हमारा मैच करा है वो हमारा ऑप्शन नंबर डी मैच करा है, जो कि यहाँ पर नीचे दिया गया है। तो डी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि गैस टरबाइन संयंत्र में प्रयोग प्राइम मूवर के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है। इसमें आपको अदर अदर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों गैस टरबाइन संयंत्र में जो प्राइम मूवर होता है उसके रूप में गैस टरबाइन का प्रयोग ही किया जाता है, क्योंकि गैस टरबाइन का जो सिद्धांत होता है उसमें जो ऊष्मागतिकी होती है उसके ये प्रक्रमों पर ये आपका विस्तार किया गया है। इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर, ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा कर देते हैं। देखिए कह रहा है क्वेश्चन इसमें कि स्टीम पावर स्टेशन में अल्टरनेटर की भूमिका क्या है, मतलब कि अल्टरनेटर जो होता है इसमें इसका कार्य क्या होता है। दोस्तों स्टीम पावर स्टेशन में अल्टरनेटर जो होता है यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। और ये जो होता है आपका रैकान चक्र के आधार पर कार्य करता है, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार जो हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, डी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि पहले यहाँ पर खाली स्थान दे दिया गया और पूछ रहा है कि का उपयोग विद्युत ऊर्जा फार्म के लिए गैर पारंपरिक प्रणाली के लिए किया जाता है, डीजल विद्युत प्रणाली में या परमाणु प्रणाली या ज्वारीय प्रणाली ऊर्जा या थर्मल प्रणाली। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, ज्वारीय ऊर्जा का जो उपयोग होता है वो विद्युत ऊर्जा फॉर्म के लिए गैर पारंपरिक प्रणाली के लिए किया जाता है, और जो ज्वारीय ऊर्जा होता है वो सौर ऊर्जा और जो हवा आपका ऊर्जा होता है ये आपका आता है, और गैर पारंपरिक जो आपका होता है वो प्रणाली के लिए इसके नाम से जाना जाता है। तो ये आपका क्वेश्चन के अनुसार जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी ज्वारीय ऊर्जा हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जिसमें यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि डीजल पावर स्टेशन में निम्न में से कौन सा पार्ट का ऑक्सिलरी का प्रयोग नहीं किया जाता है। यहाँ पर आपका लुब्रिकेटिव प्रणाली, ईंधन की आपूर्ति प्रणाली, स्टीम उत्पादन प्रणाली और सेवन हॉल प्रणाली दिया गया है। लेकिन ध्यान रखिएगा, डीजल पावर स्टेशन में जो स्टीम उत्पादन प्रणाली होती है उसका पार्ट का प्रयोग नहीं किया जाता है। स्टीम जो उत्पादन प्रणाली होती है उसका जो प्रयोग होता है वो थर्मल पावर प्लांट में किया जाता है। इसलिए क्वेश्चन के अनुसार हम मारेंगे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा, और चैनल पर नए होंगे तो इस तरह की यदि आप डेली क्वेश्चन पाना चाहते हैं तो आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला नीचे, उसको दबाकर बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा, आपको हर एक जानकारी आईटी से संबंधित और इस तरह के क्वेश्चन मिलते रहेंगे।